अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि ज़ीरो से लेकर छः साल तक के बच्चों की जब हम किताबें लेते हैं तो उन किताबों के अंदर कौन से थीम्स, प्लॉट्स, मैसेजेस नहीं होने चाहिए। आ, ऐसे थीम्स, ऐसे प्लॉट्स, ऐसे मैसेजेस, ऐसे मोरल वैल्यूज़ जिससे बच्चे का किताब से इंटरेस्ट ख़त्म हो जाए और वो सिर्फ लाइफ लॉन्ग रिलेशनशिप बिल्डअप ना कर पाए। हमें उन थीम से बचना है, हमें उन किताबों को आइडेंटिफाई करना है और हमें वो बच्चों को इंट्रोड्यूस नहीं करानी। तो आज हम देखेंगे कि और क्या चीज़ें हैं किताबों के अंदर जो हम ज़ीरो से लेकर छः साल तक के बच्चों को बिल्कुल इंट्रोड्यूस नहीं कराते। उसके अंदर सबसे अहम चीज़ आती है तशद्दुद और वायलेंस। सो, इसकी सबसे अहम वजह यह है कि कोई भी ऐसा इमोशन या ऐसा फिज़िकल या साइकोलॉजिकल एलिमेंट हम किताबों में नहीं पेश करते जो इन बच्चों को दिखाया जाए और वो बच्चे इस वायलेंस को पसंद करने लग जाएं या वो ट्रिगर करने लग जाए, बच्चों को इंटरेस्ट अपनी तरफ डेवलप करना शुरू कर दे। स्पेशली ऐसे कैरेक्टर्स जो कि किसी भी तशद्दुद के नतीजे पे कामयाब हो जाएं, हम ऐसे कैरेक्टर्स को नहीं चूज़ करते, ऐसी कहानी की किताबों को नहीं चूज़ करते कि बच्चा ये समझे कि अगर मुझ पे तशद्दुद हो या मैं किसी पे तशद्दुद करूं तो वो भी कामयाब हो जाएगा। या आ, ऐसे थीम्स हों जिसके अंदर तशद्दुद करके आप अपने मकसद में कामयाब हो गए हैं या आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं। सो, हमें ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसे देखना पड़ता है। अगली चीज़ इंपॉर्टेंट आ जाती है वो ये आ जाती है कि हमारी ट्रेडिशनल वैल्यूज़ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं और डेफिनेटली हमें उन्हें अपनी अगली नस्लों को आ, पास ऑन करना पड़ता है। लेकिन ये ट्रेडिशनल वैल्यूज़ पुराने ज़माने की सेटअप में और कॉन्टेक्स्ट में रिप्रेजेंट नहीं होनी चाहिए। जो आपकी करंट सिनेरियो है, जो आपकी करंट माशरा है, जो आपकी करंट सोसाइटी है, उसके अंदर रिप्रेजेंट हों तो बच्चों के लिए उनकी अंडरस्टैंडिंग, उनसे रिलेशनशिप बिल्डिंग आसान हो जाती है। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ आती है absolute and fixed truth. Absolute और फिक्स्ड ट्रुथ हमारे साइंटिफिक कॉन्सेप्ट के अंदर भी आते हैं, लेकिन हम उन्हें इतने इंटरेस्टिंग तरीके से बयान करते हैं कि बच्चा सोचता है कॉज और इफ़ेक्ट को, या उससे अगले सवालात उसके अंदर पैदा होते हैं, ना कि हम वो फैक्ट्स को ऐसे बता दें कि जिनको वो रट्टा मार ले और उसका अपना कॉग्निटिव थिंकिंग प्रोसेस रुक जाए और वो उसको एज इट इज़ पढ़ के सुना दे जो किताब में लिखा हुआ है। It should be end up on some question जहाँ बच्चों के थिंकिंग और इमेजिनेटिव क्रिएटिव प्रोसेस में उसे ऐड ऑन होना है, तो उसको प्रेजेंट करने का तरीका आ, बिल्कुल एब्सोल्यूट नहीं होना चाहिए। अगला इंपॉर्टेंट कंसर्न आ जाता है हमारा आइडियोलॉजिकल कंसर्न्स, कि हमारी क्या आइडियोलॉजिकल कंसर्न्स हैं। इसके अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि आपके मुल्क में मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के, मुख्तलिफ़ कल्चर के, वैल्यूज़ के लोग रहते हैं।
तो जब हम आइडियोलॉजिकल कंसर्न से कोई लिटरेचर बनाते हैं तो ये स्पेसिफिक होता है कि ये इस मज़हब, इस अकीदे, इस इलाके या इस आइडियोलॉजी के लोग पढ़ने के लिए आ, बनाई गई है इन बच्चों के लिए, और बाकी बच्चे जो हैं आ, वो उसमें इतना इंटरेस्ट नहीं लेते। सो, ऐसी जजमेंट जो एडल्ट की जजमेंट हो या एथिकल अप्रोचेस जो किसी एक स्पेसिफिक रिलीजन या कॉन्सेप्ट या किसी सेक्ट से रिलेटेड हों या ऐसी आइडियोलॉजिकल स्टेटमेंट जो बहुत फिक्स हों, वो छः साल तक के बच्चों के लिए अप्रोप्रिएट नहीं होती, क्योंकि वो भी एक्चुअली डिक्टेट कर रही होती हैं। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ जो है हमारे सामने आती है वो हमारी तस्वीरों में और थीम्स में आती है जब हम सेक्स डिस्क्रिमिनेशन कर रहे होते हैं। सेक्स डिस्क्रिमिनेशन के अंदर इंपॉर्टेंट फिगर वो आ जाते हैं जहां हम आ, मेल या फीमेल को उनके कोई स्पेसिफिक सोशल रोल्स में दिखाते हैं आ, और ये बताते हैं कि फ़ीमेल का काम सिर्फ ये करना है या मेल का काम सिर्फ ये करना है। सो हम इस किस्म की कैरेक्टर्स को भी अवॉइड करते हैं, ऐसे थीम्स प्लॉट को भी अवॉइड करते हैं जिसके अंदर ये डिस्क्रिमिनेशन हमें नज़र आए। अब हमारे पास सबसे अगली जो इम्पॉर्टेंट चीज़ आ रही है वो ये आ रही है कि वो किताब जिसके अंदर ऐसे Didactic Attributes मौजूद हों जो कि छः साल तक की उम्र के बच्चों के लिए सही नहीं है, और हम ऐसा लिटरेचर उन बच्चों को इंट्रोड्यूस करवा दें तो फिर क्या होता है। सबसे पहले ये होता है कि बच्चों के ऊपर एक प्रेशर पड़ता है, उनके अंदर फियर और एंजाइटी डेवलप होना शुरू हो जाती है। आ, ऐसा लिटरेचर जो होता है बच्चों को साइकोलॉजिकली बॉदर करना शुरू कर देता है। आप ये भी हो सकता है कि जब बच्चे तशद्दुद को पॉजिटिव तरीके से पढ़ते हैं या देखते हैं या उसको एंजॉय करना शुरू कर देते हैं तो वो उस पर यकीन भी करने लग जाते हैं। आ, ये भी हो सकता है कि उनका कॉज और इफ़ेक्ट की जो थिंकिंग प्रोसेस है वो स्टॉप हो जाए और आप उनको फिक्स ट्रुथ को रट्टा लगाने की तरफ ले आएँ, ना कि कंसेप्चुअल क्वेश्चंस की तरफ लेके आएँ, और आप उनकी थिंकिंग प्रोसेस को और इमेजिनेशन को डेवलप करने की तरफ लेके आएँ। आ, बच्चे जब इतने सख्त किस्म के मॉरल जजमेंट या एथिकल जजमेंट सुनते हैं कि बस ये गलत है तो ये गलत है, तो उनकी अपनी फीलिंग्स और थॉट रिप्रेस हो जाती हैं और वो शेयरिंग करना बंद कर देते हैं। उसके अलावा सबसे अहम चीज़ जो है वो ये होती है कि बच्चों की क्रिटिकल थिंकिंग आहिस्ते आहिस्ते कम होना शुरू हो जाती है और इस किस्म का लिटरेचर उनकी क्रिएटिविटी को रोक देता है या उसकी रास्ते में एक बहुत बड़ी रुकावट बन जाता है। तो लिटरेचर का एक बहुत ही की आ, मकसद, एक अहम मकसद ये है कि वो बच्चों के अंदर क्रिटिकल थिंकिंग को डेवलप करे, ताकि बच्चे तस्वीरों को, प्लॉट्स को देखें, उसके ऊपर वो देखें कि ये सीन क्या हो रहा है, आ, ये क्यों हो रहा है, इसके क्या इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, और जो प्लॉट रिप्रेजेंट किया गया है क्या वो इंटरेस्टिंग है, क्या उसकी आखिरी जजमेंट और एवेलुएशन जो है वो लॉजिकल है या नहीं है। और बच्चों की क्रिएटिविटी को आ, बूस्ट करना लिटरेचर का काम है, ना कि उसको रोक देना या उसके रास्ते में रुकावट बन जाना।